नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 जनवरी 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, कृष्ण पक्ष की दूसरी तिथि है। आज का जो नक्षत्र है वो आश्लेषा है, योग आयुष्मा है। दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर पचपन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सोलह मिनट से लेकर बारह बजकर उनसठ मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर तीन बजकर इक्कीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से लेकर आठ बजकर तैतीस मिनट तक का होगा। आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है, गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है, उसी प्रकार रवि के साथ षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। दो तीन दिनों के बाद ये समय आपके लिए आया है तो आपका जो मूड होगा वो भी काफी अच्छा देखा जाएगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर आप दोनों में बहुत ही अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर किसी विषय पर आपको निर्णय लेने हैं जो कि कई दिनों से आप नहीं ले पा रहे हो तो आज के दिन अगर आप निर्णय लेते हो, डिसीजन लेते हो और वो इम्प्लीमेंट करते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आप थोड़ा आराम कर, करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपके हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है, खास करके ऐसे लाभ जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था, अनएक्सपेक्टेड लाभ जिसे हम कहते हैं, वो मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग भी करने जा रहा है। काफी ज्यादा बिजी डे आपका साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और पूरे करने आ, आज वो पूरे होने की भी संभावना काफी अच्छी बनती है। जो काम अटके हुए पूरे नहीं हो रही है, पेंडिंग है और इसके साथ आपको स्ट्रेस भी आ रहा है, वो सभी काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हैं। खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है, अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उसमें कुछ नई योजना आप लाना चाहते हो, उसमें कुछ नए निर्णय लेना चाहते हो या फिर कुछ नई इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हो, तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा है। आप जो भी निर्णय लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। सिर्फ घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा दिन है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है और इस प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपको जो भी महत्वपूर्ण काम है, खास करके आपके फाइनेंस के संदर्भ में, आपके पैसों के मामले में मामले में अगर आपको इन्वेस्टमेंट कहीं करनी है, कहीं खर्च करने हैं या फिर कोई बचत भी करनी है भविष्यकालीन योजनाओं के लिए, वो आपके लिए आज का जो दिन है उसके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में बहुत अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। उसी प्रकार शेयर मार्केट से अगर आप रिलेट करते हो तो भी काफ़ी अच्छा दिन है। जो कर्क राशि के व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब मिलने की संभावना आज के दिन काफ़ी ज़्यादा बनती है। थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनकी मांगे आज आपको पूरी करनी होगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम हाथ में लोगे वो पूरे होते नजर, होते हुए नजर आएंगे। भाग्य के साथ आज के दिन आपको काफी अच्छा मिल सकता है, तो रिस्क आप ले सकते हो। आज के दिन जो भी आपको काम करने हैं उसके बारे में थोड़ी सी अगर रिस्क ली जाए तो आज वो सक्सेसफुल हो सकती है। तो काफ़ी मायनों में देखा जाए तो आज का आपका दिन है अच्छा देखा जाएगा। बहुत ज़्यादा एक्टिव भी दिखाई दोगे, कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा रहेगा। सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों के लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आप अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर आ, आप दोनों में हारमोनी तो अच्छी देखी जाएगी, लेकिन आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति हैं वो थोड़े बहुत नाराज़ होंगे, लेकिन आपकी जो राशि है वो उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देगी। मोटे तौर पर देखा जाए तो जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आज आप हाथ में ले सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ षडाष्टक योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। वैसे देखा जाए तो आज का जो, जो दिन है काफी शांततापूर्वक बीतेगा, लेकिन अगर आपको किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम करना है जो कि ट्रैवलिंग से रिलेटेड है, भविष्यकालीन योजनाओं से रिलेटेड है, आज के दिन जरूर हाथ में लेना, वो पूरे होते हुए मेरे नजर नजर आएंगे। उस प्रकार आपके जो घर के लोग होंगे उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। महत्वपूर्ण काम जो भी है, डिसीजन आपको लेना है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में लीगली कोई काम करना है, आज के दिन वो कर सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज का जो दिन है घूमने फिरने का ज़्यादा होगा, ट्रैवलिंग आज के दिन आपकी काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ षडाष्टक योग करने जा रहा है। इसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। मित्र परिवार है उनसे भी आज आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसमें उससे रिलेटेड रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हो। बिजी डे साबित होगा, लेकिन आपकी जो आमदनी या फिर जो प्रत्यक्ष लाभ है वो भी काफी अच्छे देखे जाएंगे। सिर्फ आप आ, और एक सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छी खबरें आपको मिल सकती हैं। कार्य क्षेत्र के बारे में अगर आपके मन में कोई डिसीजन लेना है जो कि इम्प्लीमेंट करना है तो भी काफ़ी अच्छी बात है। उसी प्रकार अगर आपको कोई इन्वेस्टमेंट करनी है कार्य क्षेत्र के बारे में, अगर आप अगर आप व्यवसाय करते हो तो उसके संदर्भ में अगर आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करनी है तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा है, उसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। हालांकि खर्चे आपको शुरुआती काल में दिखाई देंगे, लेकिन आगे जाके उसके कुछ अच्छे रिटर्न्स भी आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार जो व्यक्ति जॉबलेस है, मतलब वृश्चिक राशि के लिए जो व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ षडाष्टक योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। पिछले कई दिनों से आपके आपके दिमाग में या फिर आपके मन में काफ़ी नेगेटिव विचार आ रहे थे, वो आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएंगे। कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा देखा जाएगा, ऊर्जा अच्छी देखी जाएगी। जो भी अटके हुए काम है, पेंडिंग काम है जो कि नहीं हो रहे हैं, वो आज के दिन आपके हो सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा एक्टिव दिखाई दे सकते हो, आप हो सकते हो। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में बहुत ही अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। शेयर मार्केट से अगर आप रिलेट करते हो तो भी आज आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। चंद्रमा आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन आपको इजी मनी मिल सकती है। इसके पहले अगर आपने कोई किसी का काम किया है, उसके संदर्भ में कुछ लाभ आपने बिल्कुल भी नहीं लिए थे, एक्सपेक्ट नहीं किए थे, तो उस प्रकार के काम आज के दिन आपको मिल हो सकते हैं या फिर उसके लाभ भी आज आपको मिल सकते हैं। हालांकि आज का जो दिन है थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखिए। मोटे तौर पर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा साबित होगा। प्रत्यक्ष जिससे हम काम करने से पैसे मिलना यह प्रकार तो नहीं होगा, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से आपसे आपको पैसे मिल सकते हैं जिसके जिसमें आपकी तो इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, लेकिन आपको लाभ मिलेंगे ज़रूर। इस प्रकार से अगर देखा जाए तो आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण, कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह दस बज आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपका, आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाए। काफ़ी ऐसे काम होंगे जो कि आज आप पूरे भी कर लोगे। आज आप में ऊर्जा भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। यहाँ पर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ वैचारिक स्तर पर छोटी मोटी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन उनके साथ बहुत बड़ी ऐसी कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको दिखाई नहीं देगी। आज आपके खर्चे वगैरह हो सकते हैं, लेकिन आपके काम भी होते हुए नजर आएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात रहेगी। प्रत्यक्ष लाभ भी आपको काफ़ी अच्छे दिखाई देंगे। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा षडाष्टक योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, जो जॉबलेस व्यक्ति है उनके लिए काफी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे वो आपके लिए काफी मददगार साबित होंगे, उनसे आपको कुछ अच्छी मदद भी मिल सकती है। आज के दिन अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके काम की एप्रिसिएशन भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, तो कॉन्फिडेंस लेवल भी आप में काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। तो दोस्तों ये था दिनांक 20 जनवरी 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।